शायद ऐसा नज़ारा दो साल बाद दिखाई पड़ रहा है, जब रेतीले टीलों के बीच समंदर सरीखा नज़ारा देखने को मिल रहा है। जो जगह पानी की एक एक बूंद के लिए तरसती है, वहां पर दूर तलक नीला पानी हिलोरे मारता नजर आ रहा है। मानसून के साथ पर्यटकों की आगमन के लिए भारत पाक सीमा पर बसे बाड़मेर का मिनी गोवा भी पूरी तरह तैयार हो गया है। बाड़मेर जिले के सीमावर्ती गडरारोड का रेडाणा गांव इन दिनों पर्यटकों से गुलजार है। नजारा ऐसा है कि मानो गोवा का समंदर बीच हो। गांव में जहां पहले लोग पानी देखने को तरसते थे, वहां अब हिलोरे लेता समुद्र नजर आ रहा है। बाड़मेर जिला मुख्यालय से 60 किलोमीटर दूर स्थित 5 किमी लंबा और 3 किमी चौड़ा ये रण चिकनी मिट्टी के चलते पानी को नहीं सोखता है। रेडाणा में खारे पानी का रण है, लेकिन यहाँ नमक का उत्पादन नहीं होता है, लेकिन पानी की झील जैसा नज़ारा रहता है। बारिश के बाद करीब चार माह तक पानी का भराव रहता है। इस बार मानसून सक्रिय होने से पहले ही बिपरजॉय बारिश से रेडाणा व आसपास के गांवों में मूसलाधार बारिश हुई। रेडाणा के रण क्षेत्र में पानी का भराव होने के साथ आसपास के इलाकों में हरियाली भी नजर आने लगी है।
हेलो हेलो सही आदमी। मही राख मही राख मही राख बिस्मो राख राख।
रिपोर्ट चोरी हमने बहुत रिपोर्ट दर्ज करवा दी थी। अठारह लोकल आदमी खुद को नाम रामपुर रिपोर्ट दर्ज कर दी है। ये मैं ये डोंगरा को गाड़ी लेके अपना सामान गाड़ी का।